केंद्र शासित प्रदेश Jammu Kashmir में चुनाव की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। चुनाव से पहले विधानसभा सीटों का परिसीमन का काम भी पूरा हो चुका है। आयोग ने फाइनल रिपोर्ट पर साइन कर दिए हैं। इस रिपोर्ट में जम्मू में ज्यादा सीटें बढ़ाई गई हैं, जिसका फायदा सीधे तौर पर बीजेपी को मिलेगा। इसे लेकर देश की सियासत तो गर्म है ही, वहीं पड़ोसी मुल्क ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है।
देश के सिरमौर कहे जाने वाले Jammu Kashmir में बीजेपी हमेशा से ही अपना राज स्थापित करने के लिए साजिशें रचती रहती है। जहां उसने साम दाम दंड भेद लगाकर मुफ्ती की सरकार गिराई, तो वहीं अब सूबे में परिसीमन कराकर अपने वोट बैंक को बढ़ाने की जद्दोजहद कर रही है। जी हां, चुनाव से पहले परिसीमन का काम पूरा हो चुका है। Jammu Kashmir परिसीमन आयोग के अनुसार लोकसभा की पांच सीटों में दो दो सीटें जम्मू और कश्मीर संभाग में होगी, जबकि एक सीट दोनों के साझा क्षेत्र में होगी, यानी आधा इलाका जम्मू संभाग का और आधा कश्मीर घाटी का हिस्सा होगा। इसके अलावा दो सीटें कश्मीरी पंडितों के लिए भी रिजर्व रखी गई हैं। अनंतनाग और जम्मू के राजौरी और पुंछ को मिलाकर एक संसदीय क्षेत्र बनाया गया है। आयोग ने केंद्र शासित प्रदेश में सीटों की संख्या तिरासी से बढ़ाकर नब्बे करने का प्रस्ताव दिया है। साथ ही पहली बार अनुसूचित जनजातियों के लिए नौ सीटों को रिजर्व करने को कहा है। इनमें तिरतालीस सीटें जम्मू में और सैंतालीस सीटें कश्मीर में रहेंगी। इसके पहले तिरासी सीटों में सैंतीस जम्मू और छियालीस कश्मीर में थी। यानी साफ है कि चुनाव से पहले जम्मू में छह सीटों को बढ़ा दिया जाएगा। इसका सीधा फायदा बीजेपी को होगा, क्योंकि पार्टी की पकड़ जम्मू में ज्यादा है। ऐसे में अगर यहाँ सीटें मिलती हैं तो उसे सरकार बनाने में आसानी होगी। इसे लेकर विपक्ष के तेवर तल्ख हो गए हैं। महबूबा से लेकर Omar Abdullah तक सरकार को जमकर घेर रहे हैं। वहीं इस विवाद में पड़ोसी मुल्क Pakistan भी कूद पड़ा है। Pakistan के विदेश मंत्रालय ने भारत के प्रभारी राजदूत को तलब करके परिसीमन पर आपत्ति दर्ज कराई है। पाकिस्तानी सरकार ने कहा है कि इस कदम के पीछे भारत सरकार की गुप्त योजना छिपी हुई है। भारत ने परिसीमन के नाम पर विधानसभा क्षेत्रों को फिर से डिजाइन किया है ताकि मुसलमानों की बढ़त को कम किया जा सके। ये भारत के उस दावे को खारिज करता है जिसमें कहा गया था कि परिसीमन को स्थानीय जनसंख्या को सशक्त बनाने के लिए अंजाम दिया जा रहा है। अब पड़ोसी मुल्क भी वही बात बोल रहा है जो विपक्षी दल बोल रहे हैं। अब इस विरोध के बीच देखना होगा कि क्या परिसीमन का फायदा बीजेपी को चुनाव में मिलता है या नहीं। db live ki report.